मेरा नाम है रवी और दोस्तों इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि अपनी Axis Bank My Zone Credit Card को किस तरह से activate करते हैं यह देखिए My Zone Credit Card हमारे पास है और इसको हमें अभी activate करना है this इस तरह से हम करते हो देख लेते हैं तो सबसे पहले आपको अपनी एक्सिस बैंक एप में जाना है एप के द्वारा ही हम इसे एक्टिवेट करेंगे अगर आप एप यूज नहीं करते तो उसके भी एक वीडियो मैं जल्दी बना दूंगा आप मुझे कोमेंट करके बता सकते हैं जल्दे जल्द उसकी वीडियो मैं बना दूंगा आपके लिए तो ठीक है अभी देखिए लोगिन कर लेता हूं मैं एक बार अपनी एप में तो देखिए लोगिन हो चुके हैं दोस्तों हम और यहां पर मुग पर बैलेंस दिखा रहा है अभी हमें थोड़ा नीचे चल सब्सक्राइब हो चुकी है थैंक्यू फोर चुजिंग एस एज और नेक्स्ट कर यह दिखा रहा है और नीचे देखिए टैप ओन एंविलाप टू बिगिन एक क्रेड़ कर का एक एंविलाप टाइप में बना हुआ है इस पर हमें क्लिक कर देना है लेट्स सैटब यूर काड्ड तो अभी देखिए यह एक नयी मेन्यू इस पर एक हैं मुझे क्लिक कर देना है अभी देखिए डॉमेश्टिक यूजिज इस क्या है आपका ओफ है और कॉंटेक्ट लैस्प्वी ओफ है तो डॉमेस्टिक यूजिज को ओन कर देना हमें यह आप ओफ लिमिट भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं वो मैस्टिक यूजेज में हैं इक ओमर्स ठीक है ईक कोमर्स की लिमिट को आप चाहें तो भी सजार पत्फिस अजार कितने भी कर सकते हैं मिनीम आपकी 1000 रूपर हो सकती है वह मैक्सिमम जैसे की लिमिट 40,000 है इस कार्ड की मेरे पास तो 40,000 मैक्सिमम मैं कर सकता हूं ठीक है नीचे एक और आ रहा है इसको भी आप ओन या ओफ कर सकते हैं मैं इसको ऐसे छोड़ देता हूं ATM का लिमिट जो है वह 40,000 है लेकिन इसको मैं बिल्कुल बंद कर दे सकते हैं POS पे भी मुझे नहीं चाहिए इसको मैं इसको भी ओफ कर देता हूं मुझे ओनली e-commerce चाहिए ठीक है अभी next पे मैं क्लिक कर देता हूं अभी international usage आप ओन या ओफ कर सकते हैं यहीं से तो मैं international usage जो है उसको ओन कर देता हूं क्योंकि मुझे जरूरत रहती है international product खरी करती है फिर से और यह जो है ATM ATM भी international आप कई बाहर जाते हैं किसी देश में तो इसको यूज कर सकते हैं मैं इसको भी यहां से ओफ कर रहा हूं ठीक है ओफ हो गया है अभी POS पे भी मुझे कुछ नीची यह इसको भी मैं ओफ कर देता हूं तो यह भी मैंने ओफ कर दिया है अभी देखे यूज दिस लेटर ठूर्व कंट्रोल संटर ठीक है आप इसको बाद में भी इसको चेंज कर सकते हैं आप कर सकते हैं बाद में भी आप में इसको चेंज कर सकते है अभी next पे क्लिक कर देता हूं मैं अभी set new pin ठीक है आपको चार डिजिट के नई pin set करने है send OTP to set pin अभी देके नीचे लिखा हुआ है send OTP to set pin pin set करने के लिए आपके पास आपके phone number पे एक OTP आएगा जो bank के साथ attached है जो phone number उस पे और फिर set कर सकते हैं अपने pin ठीक है तो send OTP to set pin इस पे मैंने क्लिक कर दिया है और अभी OTP के हम बेट कर लेते हैं OTP आते ही हम इसमें डाल देंगे देखिए OTP आ चुका है और auto detect इसने नहीं किया है ठीक है मैं डाल देता हूं जो पिन उपर डाले हैं वही दो बारा डाले हैं तो यहां पर भी मैंने दोनों जगे डाल दिये हैं new pin और set pin इस पर में क्लिक कर देला है enter mpin to authenticate setup of your card अभी mpin डालना है आपको जो आपकी है और यह उपर देखिए sms भी आ चुका है हमारे पास तो इसको अटा देता हूं मैं total outstanding है वह 590 ठीक है यह आप card के बारे में detail दिखा रहा है कि 590 जो रुपए हैं वह हमारे card से कट चुके हैं वह किसी कटे हैं तो यह पांसो नब रुपए कटे हैं वह है credit card जो हमने लिया है उसकी fee plus GST लगके यह 18% GST लगता है तो पांसो नब रुपए कटे हैं और main balance जो है परस से नीची आया मैं और credit card इस पर मैंने क्लिक किया और यहां पर आपका credit card के detail दिखा दे यह देखे वही सारी चीजे जो आप अपने access bank my zone credit card को activate करते हैं access bank app के थूप तो उमीद करते हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी और इस टेक्राइब कर सकते हैं अगर आपको कोई सवाल है सुझाव है ताप comment करके पूछ की सबके हैं मुझसे चल्टी जल्द उसका भी आंसर दूंगा मैं जल्दी फिर मिल